हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे class8 की इंग्लिश रीडर का फर्स्ट चैप्टर है anotherchance. इसका फर्स्ट क्वेश्चन है what should we do correct our mistakes. हमें हमारी गलतियों को सुधारने के लिए क्या करना चाहिए। What should we do chance our failure into success, और हमें हमारी असफलता को सफलता में बदलने के लिए क्या करना चाहिए। अब हम हमारी पोयम स्टार्ट करते हैं। How often we wish for anotherchance, कितनी ही बार हम एक और मौके की, अ, विश करते हैं। To make a fresh beginning, कि एक नई शुरुआत हम कर सकें। A chance to blot out our mistakes, कि हमें एक मौका मिल सके हमारे मिस्टेक्स को मिटाने का, हमारी गलतियों को मिटाने का। ब्लोट आउट मतलब होता है मिटाना। And change failure into winning, और हम हमारी असफलता को सफलता में बदल सकें। It does not take a new day, इसे, इसके लिए हमें किसी नए दिन की ज़रूरत नहीं है। To make a brand new start, हम कभी भी एक नई शुरुआत कर सकते हैं। It only take a deep desire, केवल हमें एक अच्छी इच्छा होनी चाहिए, हमें एक गहरी इच्छा होनी चाहिए। डिज़ायर मतलब होता है इच्छा। To try with all our heart, और हमें हमारे मन से कोई भी कार्य करना चाहिए। To live a little better, और अच्छे जीवन जीने के लिए। And to be always forgiving, और हमेशा दयालु रहने के लिए। And to add a little sunshine, हम थोड़ी सी चमक हमारी जीवन में ऐड कर सकें, जोड़ सकें। To the world in which we are living, जहाँ पर हम रहते हैं, जिस दुनिया में हम रहते हैं। So never give up and despair, हमें कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए निराशा में। डिस्पेयर मतलब निराशा। And think you are through for there always a tomorrow, और हमें हमेशा यही सोचना चाहिए कि कल फिर से एक नया सवेरा होगा। And the hope for starting a new, और आशा करनी चाहिए कि कल से कुछ एक अच्छी शुरुआत होने वाली है। ये जो पोयम है ये लिखी हुई है हेलन स्टेनर राइस के द्वारा। इसकी जो एक्सरसाइज है ये हम हमारे सेकेंड पार्ट में करेंगे। Thank you so much.